दोस्तों, अगर आपके ब्लॉग पोस्ट इंडेक्स नहीं हो रहे हैं या फिर बहुत ज़्यादा समय इंडेक्स होने में लेते हैं या फिर आपके ब्लॉग पे बहुत सारे पेज जो है जो पहले से इंडेक्स थे और फिर बाद में जाके वो डी इंडेक्स हो चुके हैं, तो हम इसी समस्या के एक समाधान लेके आए हैं। और ये हम नहीं लेके आए हैं बल्कि ये समाधान microsoft bing लेके आया है। इसने एक ऐसा प्लगइन लॉन्च किया है अभी कुछ ही कुछ ही समय पहले, जो कि आपके वेबसाइट पे जितने भी पेज हैं उन सभी पेज के यूआरएल को जितने भी सर्च इंजन हैं दुनिया भर में, जैसे बड़े बड़े सर्च इंजन है, गूगल सर्च इंजन हो गया, बिंग हो गया, याहू हो गया और यांडेक्स हो गया, और इसके अलावा भी और भी सैकड़ों सर्च इंजन है। तो ये प्लगइन क्या करेगा कि आपके वेबसाइट के सभी पेज के यूआरएल को इन सभी सर्च इंजन में समय समय पे डालता रहेगा। सबसे पहले वो चेक करेगा कि आपके ब्लॉग पे कितने पेज जो है इंडेक्स हैं और कितने डी इंडेक्स हैं। तो जितने भी डी इंडेक्स होंगे पेज, उनके यूआरएल को इन सभी सर्च इंजन में सबमिट करता रहेगा। तो इससे होगा ये कि आपके जो डी इंडेक्स पेज है वो इंडेक्स हो जाया करेंगे। और जब भी आप अपने साइट पे नया पोस्ट लिखेंगे तो जब आप पोस्ट लिखते हैं तो उसके यूआरएल को गूगल सर्च कंसोल में, बिंग में ले जाके सबमिट करते हैं इंडेक्स कराने के लिए। लेकिन अब आपको कहीं भी ले जाके सबमिट करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे आप पोस्ट लिख के डाला करेंगे और इस प्लगइन को आप अपने वर्डप्रेस में इंस्टॉल कर रखे हैं तो ये उस यूआरएल को तुरंत ही ले जाके सभी सर्च इंजन में सबमिट कर दिया करेगा। तो microsoft bing ने इस इंडेक्स नाउ नाम के प्लगइन पे पिछले कई सालों से काम कर रहा था और अभी कुछ ही समय पहले इसे लॉन्च किया है और ये काफ़ी तेज़ी से पॉपुलर हो रहा है क्योंकि सब वर्डप्रेस जो यूज़र है वो इसे इंस्टॉल कर रहे हैं। तो इस वीडियो में हम इसी इंडेक्स नाउ प्लगइन को इंस्टॉल करना और इसका सभी सेटिंग्स को सेटअप करना सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इंडेक्स नाउ प्लगइन को इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले हम अपने वर्डप्रेस एडमिन पैनल में लॉगिन कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पे प्लगइन लिखा हुआ है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हम अपने प्लगइन लिस्ट में आ जाएंगे। फिलहाल मेरे पास कोई भी प्लगइन नहीं है। अभी यहाँ पे ऊपर एड नाउ के बटन पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे सर्च बॉक्स में क्लिक करके इंडेक्स नाउ टाइप करेंगे। तो देखिए यहाँ पे जैसे मैंने इंडेक्स नाउ प्लगइन टाइप किया वैसे यहाँ पे ये इंडेक्स नाउ प्लगइन, ये जो कि microsoft bing के द्वारा बनाया गया है, ये आ गया। अभी इसे आप नीचे देख सकते हैं, ये अभी अभी प्लगइन लॉन्च हुआ है और इसे 2000 लोगों ने अभी इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है और फाइव रेटिंग फाइव स्टार का इसे रेटिंग मिला हुआ है, मिल गया अभी तक। तो इसे इंस्टॉल करने के लिए यहीं पे इंस्टॉल नाउ के बटन पे क्लिक करेंगे तो ये इंस्टॉलिंग का काम शुरू हो जाएगा और इसके बाद दोबारा से यहाँ एक्टिवेट के बटन पे क्लिक करेंगे तो ये प्लगइन जो है एक्टिवेट हो जाएगा और हमारे प्लगइन लिस्ट में रीडायरेक्ट हो जाएगा। तो क्योंकि हमारे प्लगइन लिस्ट में पहले एक भी नहीं था, अभी हमने इसे इंस्टॉल किया तो यही एक प्लगइन दिख रहा है। अभी आप बाएं साइड में यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन देख सकते हैं और जब इसके ऊपर माउस कर्सर लाएंगे तो इस साइड में कुछ ऑप्शन आ जाएगा और इसी में नीचे यहाँ पे देख सकते हैं इंडेक्स नाउ लिखा हुआ है। जब आप इस प्लगइन को इंस्टॉल कर लेंगे तभी यहाँ पे सेटिंग्स में इंडेक्स नाउ का ऑप्शन आ जाएगा।
तो इस प्लगइन का सेटअप करने के लिए यहाँ सेटिंग्स पे आके और इंडेक्स नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इसका सेटिंग्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा इस तरीके से। अभी यहाँ पे इनका जो फीचर्स है वो दिखा रहा है। सबसे पहला नंबर में लिखा हुआ है ऑटोमेटिक यूआरएल सबमिशन, यानी कि ये प्लगइन आपके साइट पे उन यूआरएल को चेक करेगा जो कि सभी किसी ना किसी सर्च इंजन से डी इंडेक्स हो चुके हैं, तो फिर उनको ये दोबारा से उन सभी सर्च इंजन में सबमिट करेगा और उसे इंडेक्स करवाएगा। फिर यहाँ पे दूसरा नंबर में इनका जो फीचर है वो है मैनुअल यूआरएल सबमिशन, यानी कि आप चाहें तो खुद से यहाँ पे यूआरएल को लेकर के और सबमिट कर सकते हैं। फिर तीसरा ऑप्शन है view status of submitted URL, यानी कि जो भी यूआरएल यहाँ पे सबमिट किया जा रहा है जो कि डी इंडेक्स हो चुका था, तो उसको आप चेक कर सकते हैं कि वो इंडेक्स हुआ या नहीं। और फिर यहाँ पे व्यू रिसेंट सबमिशन है, फिर यहाँ पे रीसबमिट रिसेंट सबमिशन, ये सभी ऑप्शन इसमें हैं। तो इसे चालू करने के लिए यहाँ पे लेट्स गेट स्टार्टेड के बटन पे क्लिक करना है और फिर ये इस तरीके का पेज आ जाएगा। अब यहाँ पे सबसे पहला नंबर जो इनका ऑप्शन है ये मैनुअल यूआरएल सबमिशन का है। आप चाहें तो यहाँ पे सबमिट यूआरएल पे क्लिक करके और अपने उस पेज का यूआरएल को डाल सकते हैं जो कि अभी अभी आपने पब्लिश किया है, या फिर जो पुराने पेज हैं जो डी इंडेक्स हो चुके हैं। लेकिन इसका आपको कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगा। यहाँ जो दूसरा नंबर ऑप्शन है ये है ऑटोमेटिक यूआरएल सबमिशन, यानी कि ये प्लगइन खुद ही आपके सभी यूआरएल को सभी सर्च इंजन में सबमिट करता रहेगा। लेकिन फिर भी अगर आप चाहें तो मैनुअली रूप से अपने यूआरएल को यहाँ सबमिट यूआरएल के बटन पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से एक पॉपअप आ जाएगा। यहाँ पे आप अपना यूआरएल को डालेंगे और फिर यहाँ सबमिट यूआरएल के बटन पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप गूगल सर्च कंसोल या फिर बिंग वेब मास्टर टूल में अपने यूआरएल को सबमिट करते हैं। तो फिलहाल इसका ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगा, ये खुद ही प्लगइन अपने आप इस यूआरएल आपके साइट पे सभी यूआरएल को सबमिट करता रहेगा। और आप इसे चाहे तो यहाँ पे क्लिक करके एडिट परफॉर्मेंस के बटन पे क्लिक करके इसे यहाँ डिसेबल के बटन पे क्लिक करके सेव कर देंगे तो फिर ये जो फंक्शन है अपने आप सबमिट होने वाला ये डिसेबल हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे नीचे सक्सेसफुल सबमिशन, यानी कि जो भी यूआरएल यहाँ पे सबमिट किया जाएगा वो यहाँ दिखाया करेगा लास्ट 48 घंटे का रिपोर्ट। और फिर यहाँ पे जो यूआरएल फेल होगा उसका रिपोर्ट यहाँ पे दिखाया करेगा। फिर नीचे यहाँ पे यूआरएल और फिर यहाँ सबमिटेड ऑन और फिर स्टेटस, ये सब चीज़ें देख पाएंगे। इसमें आपको सेटिंग्स वगैरह कुछ भी नहीं करना होता है, सिर्फ इसे इंस्टॉल करना है और गेट स्टार्टेड के बटन पर क्लिक करके इस प्लगइन को चालू कर देना है बस। और फिर ये एपीआई की के मदद से काम करता है ये प्लगइन। तो दोस्तों microsoft bing के द्वारा बनाया गया इस प्लगइन का इस्तेमाल आप सभी भी करें और अगर ये प्लगइन का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहेगा तो जल्दी ही ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो जाएगा और फिर आपके सामने इसका रिजल्ट दिखने लगेगा। तो ये एक नया प्लगइन आया था मार्केट में और एक बड़ी कंपनी का है माइक्रोसॉफ्ट, क्योंकि गूगल के बाद माइक्रोसॉफ्ट का ही नंबर आता है microsoft bing का। तो उसने इस प्लगइन को बनाया है, तो मैंने सोचा कि आपके सामने इस वीडियो को बना के और इसके बारे में सूचित कर दूं।
उम्मीद है ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर ऐसा है तो फिर इसे लाइक ज़रूर कर दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए और इस वीडियो को अब यहीं पे समाप्त करते हैं।